Hello friends, welcome back to my channel. तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं SSC CHSL 2020 का जो इस समय फॉर्म आया हुआ है तो उसकी बेस्ट बुक्स के बारे में। सिलेबस क्या होने वाला है वो सब की वीडियो मैंने बनाई थी जो उसका नोटिफिकेशन के बारे में, तो उसी नोटिफिकेशन में टॉपिक वाइज सिलेबस दिए हुए हैं, तो वहाँ से आप लोग देख सकते हैं। बाकी बेस्ट बुक की वीडियो आज हम लोग इस वीडियो में आज हम लोग बात करने वाले हैं कि कौन-कौन सी वो बुक्स हैं जो SSC CHSL के एग्ज़ाम के लिए आपकी प्रिपरेशन के लिए बेस्ट होने वाली हैं। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि इसमें चार सब्जेक्ट आने वाले हैं। पहला मैथ आएगा, इसमें रीजनिंग आएगी, General Knowledge आएगा और साथ में इंग्लिश आएगा आपका। इन चार सब्जेक्ट आपके प्रीलिम्स के एग्जाम में यहाँ पर आने वाले हैं। तो देखिए, हमको इन चार सब्जेक्ट से रिलेटेड बेस्ट बुक चाहिए जिससे कि ये एग्ज़ाम जो है आप लोग क्रैक कर पाएँ, कि इसको, क्योंकि इसका एग्ज़ाम जो है अप्रैल में होना है। तो लगभग हमारे पास चार महीने का समय है, दिसंबर और जनवरी, फरवरी, मार्च, इन तीन इधर टोटल चार महीने का समय है। तो इन चार महीनों में जो बेस्ट बुक आपको यहाँ पर पढ़नी है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें मैथ्स की बुक के बारे में, तो देखिए मैथ के लिए सबसे बेस्ट बुक जो आपकी होगी वो होगी Rs Agrwal की बुक। जी हाँ, Rs Agrwal की बुक एसएससी के एग्ज़ाम के लिए सबसे बेस्ट है, क्योंकि अगर आप बिगिनर हैं तो भी, और अगर आप यहाँ पर पहले से भी देख चुके हैं तो Rs Agrwal की बुक से ही रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। तो पहली बुक आपकी Rs Agrwal की यहाँ पर बेस्ट होने वाली, क्योंकि यहाँ अर्थमेटिक के भी क्वेश्चन दिए हुए हैं और एडवांस के लिए मैं अलग अभी आपको बुक बताने वाला हूँ। तो देखिए, अर्थमेटिक आप यहाँ से पूरा कवर कर सकते हैं Rs Agrwal की बुक से। अब हम बात कर लेते हैं इसमें एडवांस जो आता है, जैसे कि ट्रिग्नोमेट्री हो गया, ज्योमेट्री हो गए, मेंसुरेशन हो गए और अलजेब्रा, इन जो चार पांच ये जो यहाँ चैप्टर आते हैं एडवांस मैथ में, इनके लिए जो आप है तो इनके लिए आप यूज़ कर सकते हैं राकेश यादव की बुक। राकेश यादव के एडवांस मैथ की बुक आती है, तो एडवांस मैथ आप इस बुक से कवर कर सकते हैं। आप सब आपके सामने स्क्रीन पर ये सब शो भी हो रहा है। तो राकेश यादव की ये बुक आप लोग एडवांस मैथ के लिए यूज कर सकते हैं। और जब आप ये दोनों बुक पढ़ लेंगे अगर, तब फिर आपके लिए फाइनल क्वेश्चन लगाना है अगर आपको, तो एक बुक और आती है, वो दोनों आती है, राकेश यादव की भी आती है और Kiran Publication की भी आती है। दोनों बुक आपके सामने से यहाँ शो हो रहे हैं। इन दोनों में से आप कोई भी बुक ले लीजिएगा। इनमें क्या होता है कि इनमें पिछले 10-15 साल का कंपाइलेशन, यानी कि जो भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आए हैं पिछले 10 से 15 सालों में या 20 सालों में, तो उन सभी का यहाँ एक कंपाइलेशन होता है, सभी क्वेश्चन यहाँ पर होते हैं। तो उसके बाद जब आप ये बुक जब ख़त्म कर लेंगे Rs Agrwal की और एडवांस की, तब आपको क्वेश्चन इन बुक से लगाने हैं, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन लगाने, क्योंकि सभी प्रीवियस ईयर के ही क्वेश्चन है। और एसएससी अपने 70% क्वेश्चन जो है वो रिपीट करता है, 30% क्वेश्चन ही होते हैं जो हर साल कुछ नए होते हैं, बाकी सब रिपीट ही होते हैं। तो मैथ्स के लिए ये बेस्ट बुक आपके लिए सबसे अच्छी रहने वाली है।
उसके बाद हम लोग बात करेंगे रीजनिंग की, तो रीजनिंग के लिए आपकी फिर से Rs Agrwal की वर्बल नॉन वर्बल रीजनिंग की बुक है, तो इसको आप अगर पढ़ लेंगे इतना तो पूरा कंप्लीट हो जाएगा। इसमें वर्बल रीजनिंग भी है, नॉन वर्बल रीजनिंग भी है, तो इससे आप पूरा अपना एसएससी का जो भी सिलेबस है तो वो आप इसी बुक से कंप्लीट कर सकते हैं। इसके अलावा कोई भी बुक पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हाँ, बाकी आप ऑनलाइन टेस्ट वगैरह जब देंगे तो उसमें से जो रीजनिंग के क्वेश्चन निकलेंगे उसको भी आप वहाँ लगाते रहिएगा। बाकी बुक की अगर बात करें तो ओनली ऑन सिर्फ यही बुक अगर आप पढ़ लेते हैं तो आपका SSC CHSL के एग्ज़ाम के लिए एकदम सफिशेंट होने वाला है। दोस्तों तीसरा हम बात करते हैं इंग्लिश की बुक के बारे में। इंग्लिश बहुत सारे लोगों की वीकनेस होती है, तो इंग्लिश के लिए मैं हिंदी मीडियम वालों के लिए भी बताने वाला हूँ, इंग्लिश मीडियम वालों के लिए। तो देखिए, हिंदी मीडियम के अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपके लिए सबसे आसान तब होगा जब आपको हिंदी में भी समझ में आए, दिया हुआ हो कि उस चीज़ का मतलब क्या है, और इंग्लिश में भी दिया हो। तो आपके लिए सबसे बेस्ट बुक जो होगी वो होगी लूसेंट पब्लिकेशन की इंग्लिश लैंग्वेज की बुक, जो आपके सामने यहाँ दिख रही है। तो इंग्लिश लैंग्वेज की ये बुक से अगर आप तैयारी करते हैं तो बेसिक स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ आपकी कवर हो जाएगी एसएससी के एग्ज़ाम के लिए, क्योंकि ये सीएचएसएल का एग्ज़ाम है, ट्वेल्थ बेस्ड पे ये एग्ज़ाम है, तो इसमें बहुत हाई लेवल की इंग्लिश नहीं आती है, इसलिए ये बुक आपके लिए बहुत ज़्यादा सफिशेंट है अगर आप हिंदी मीडियम के हैं तो। और अगर आप इंग्लिश मीडियम के हैं तो इंग्लिश मीडियम वालों को तो इंग्लिश पढ़नी और समझनी आती ही है, तो उनके लिए जो बेस्ट बुक यहाँ पर होगी वो होगी एसपी बख्शी की अरिहंत पब्लिकेशन की बुक। तो अरिहंत पब्लिकेशन की ये जो बुक है ये बहुत बेस्ट है, क्योंकि ये सिर्फ एसएससी के लिए ही नहीं है, ये एसएससी, बैंक और जो भी इंग्लिश अदर कोई एग्ज़ाम में आते हैं वो सभी के लिए बेस्ट है, क्योंकि इसमें टॉपिक वाइज तो दिया ही हुआ है और साथ में यहाँ एक्सरसाइज इतनी सारी दी हुई है कि अगर आप इसका रूल्स वगैरह पढ़ लेंगे, उसके बाद आप इसके अगर एक्सरसाइज को सॉल्व कर लेते हैं तो इतना भी बहुत ज़्यादा आपका काफ़ी हो जाएगा इंग्लिश लैंग्वेज यानी कि इंग्लिश का जो सब्जेक्ट है उसको क्रैक करने के लिए। तो इंग्लिश की ये दो बुकों में से आपको पढ़ना है, हिंदी मीडियम की भी बता दिया मैंने, इंग्लिश मीडियम की। अब इंग्लिश में एक सेक्शन और आता है जो कि होता है वोकेबलरी का। वोकेबलरी आता है, उसमें वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन आता है, एंटोनिम सिनोनिम्स आते हैं। तो देखिए इसके लिए जो बेस्ट बुक है, उससे अच्छी बुक्स मुझे आज तक कोई नहीं लगी है, वह है ब्लैक बुक, जिसको एक काला जादू भी इसको बोलते हैं कि ये ब्लैक बुक है। तो देखिए इसका नाम ही ब्लैक बुक है। तो इस बुक में पूरा कंपाइलेशन होता है जो भी प्रीवियस ईयर में आए हुए आपके वोकेब्स के क्वेश्चन हैं और साथ में कुछ न्यू भी यहाँ दिए होते हैं। तो अगर आप इससे कवर कर लेते हैं तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। मार्केट में डेढ़ सौ या एक दो सौ के बीच में इसका प्राइस होता है। इन सभी का लिंक मैं आप लोग को डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा।
तो Blackbook सबसे अच्छी है। अगर आप इससे वोकैब कंप्लीट कर लेंगे तो आपका वोकैब जो है वो 90% एकदम बेस्ट हो जाएगा। बाकी का आप बहुत सारी यूट्यूब चैनल्स हैं या तो कहीं से अदर जो ऑनलाइन यहाँ पर मटेरियल होता है वहाँ से भी आप बाकी चीज़ कवर कर सकते हैं। लेकिन आपके लिए अगर आप इतना भी कवर कर लेते हैं तो आपका इंग्लिश लैंग्वेज में 25 में से कम से कम 18 प्लस मार्क्स आराम से आपका आ जाएगा। तो इतना अगर आप जितना मैं बता रहा हूँ अगर आप उतना कंप्लीट कर लेते हैं तो वो आपके लिए बहुत ही अच्छा है। दोस्तों चौथी बुक हम लोग बात करें तो वो है General Knowledge की। तो देखिए General Knowledge का जो सेक्शन होता है वो बहुत ही ब्रॉड होता है, बहुत लंबा चौड़ा होता है, क्योंकि बहुत सारी चीज़ों में से इसके क्वेश्चंस आते हैं। तो देखिए लूसेंट पब्लिकेशन की जो बुक है वो सबसे बेस्ट मानी गई है शुरू से ही। आप कितना भी कोई भी बुक पढ़ ले लेकिन लूसेंट में जो चीज़ें दी हुई है वो बाकी जगह उतने अच्छे से आपको नहीं मिल पाती है। लूसेंट पब्लिकेशन की बुक आपकी General Knowledge के पढ़ने के लिए सबसे बेस्ट होने वाली है। अगर आप General Knowledge की तैयारी कर रहे हैं तो आप लूसेंट पब्लिकेशन की बुक पढ़िए। और इसी के साथ साथ इसमें जो साइंस का जो आपका यहाँ एरा आएगा उसके लिए लूसेंट पब्लिकेशन की साइंस की भी अलग बुक आती आती है। हालांकि उस लूसेंट में भी साइंस होता है, लेकिन अलग से अगर आप पढ़ना चाहते हैं जिसमें कुछ ऑब्जेक्टिव टाइप के भी क्वेश्चन मिले आपको सॉल्व करने के लिए, तो एक लूसेंट की जनरल साइंस की भी बुक आती है जो आपको अभी दिख रही होगी। तो इससे भी आप साइंस का एरा कवर कर सकते हैं, बाकी General Knowledge आपका लूसेंट से हो जाएगा। और उसके बाद जो है इसी के साथ जो एक और सेक्शन जुड़ता है वो होता है करंट अफेयर्स का। तो देखिए करंट अफेयर्स के लिए आप जो भी यूट्यूब चैनल्स आप फॉलो कर रहे हो करंट अफेयर्स के लिए आप फॉलो कर सकते हैं। बहुत सारे चैनल है, ऑनलाइन स्टडी पॉइंट है, वाईफाई स्टडी में भी पढ़ाया जाता है, और भी एग्जामपुर वगैरह चैनल, बहुत सारे चैनल है। तो करंट अफेयर्स आप वहां से कवर कीजिए जो डेली बेसिस पे होते हैं, मंथली के भी वीडियो आते हैं। और इसी के साथ साथ Speedy एक करंट अफेयर्स की बुक आती है, उसे आप ले लीजिएगा। तो उसे जब आप ले लेंगे तो उसमें पूरे साल भर का यहाँ करंट अफेयर्स दिया होता है। और एसएससी में ए, लगभग एक साल का करंट अफेयर्स पूछता है। जैसे कि आपका एग्ज़ाम अप्रैल में है तो ऐसे मान लीजिए कि लास्ट जो अप्रैल यानी कि इस साल 2020 का जो मार्च अप्रैल होगा वहाँ से करंट अफेयर्स के क्वेश्चंस आपको ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिलेंगे। तो पूरा एक साल का पढ़ना आपके लिए ज़रूरी है एसएससी के एग्ज़ाम के लिए। तो इसलिए आप पूरा 2020 का करंट अफेयर्स पढ़ जाइएगा और जो भी 2021 के जो तीन महीने होंगे जनवरी फरवरी मार्च उसके करंट अफेयर्स आप लोग पढ़ जाइएगा। तो Speedy का जो है वो बुक करंट अफेयर्स के लिए बेस्ट होने वाला है, तो आप करंट अफेयर्स के लिए वो बुक परचेस कर सकते हैं। ये चारों सब्जेक्ट के जो बुक्स हैं वो सबसे बेस्ट हैं। अगर आप इतना कर लेते हैं तो आपका SSC CHSL का एग्ज़ाम ज़रूर क्रैक हो जाएगा।
अब बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा कि क्या इन सब बुक्स पढ़ के ही सब चीज़ें हो सकती हैं, तो जी हाँ, हो तो सकती हैं, लेकिन इसमें एक चीज़ और ऐड करनी होगी। आप लोगों को पता होगा कितना भी पढ़ाई कर लें, लेकिन वहाँ जो टाइम होता है वो सिर्फ 60 मिनट का होता है। 60 मिनट में आपको वहाँ 100 क्वेश्चन करने होते हैं, तो इसके लिए आपको स्पीड होना ज़रूरी है। तो देखिए, आपको जब ये आप 2-3 महीने अभी जब आप पढ़ाई कर लेंगे तो आपका यहाँ जो प्रोसेस होना चाहिए वो दिसंबर, जनवरी, फरवरी, यानी कि 3 महीने में आपको ये पूरी चीज़ें पढ़कर बुक से कवर करनी है। और मार्च के महीने में आपको ज़्यादा से ज़्यादा टेस्ट लगाने, पूरे 1 मंथ आपको डेली बेसिस पर कम से कम एक टेस्ट ज़रूर लगाना है। वो सुबह के ही टाइमिंग पे आपको करना है और शाम को उसको एनालाइज करना है। तो कोई भी चीज़ जो है आप चाहे कितना भी पढ़ लें, बिना टेस्ट सीरीज़ के वो कंप्लीट नहीं होती है। अगर आप टेस्ट सीरीज़ देंगे तभी आपका कोई एग्ज़ाम जो है वो अच्छे से क्रैक होगा पाएगा, क्योंकि स्पीड मैटर करती है। टेस्ट सीरीज़ आपको स्पीड सिखाती है कि आप कितनी स्पीड से उन क्वेश्चंस को कर पा रहे हैं, या फिर आपको कौन से ऐसा चैप्टर है जिसमें आपको दिक्कतें हो रही हैं, क्योंकि जब आप पढ़ रहे होते तब आपको बनता है, लेकिन जब आप एग्ज़ाम हॉल में बैठते हैं या टेस्ट सीरीज़ में टेस्ट देते हैं तो कुछ क्वेश्चंस आपको नहीं बन पाते हैं। तो ये सब की जो कमियां होती हैं वो टेस्ट सीरीज़ से ही पता होती हैं। तो टेस्ट सीरीज़ के लिए आप ग्रेड अप की टेस्ट सीरीज़ परचेस कर सकते हैं। तीन से साढ़े तीन सौ रुपये के करीब इसका जो है एनुअल पैकेज आता है, जिसमें आप एसएससी और के सभी एग्ज़ाम, यहाँ तक कि एसएससी के साथ साथ आप रेलवे के भी जो भी एग्ज़ाम आएंगे उन सभी को आप दे सकते हैं, चाहे सीएचएसएल, सीजीएल कोई भी एग्ज़ाम साल भर में आ रहा हो सीएचएस, एसएससी या रेलवे का, तो उसे आप फिर दे सकते हैं उस तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये में। तो आप इसका एनुअल पैकेज ले लीजिए ग्रेड अप पर, और उसके टेस्ट आप ज़्यादा से ज़्यादा दीजिए, यहाँ अनलिमिटेड टेस्ट आपको देने को मिलेंगे। तो आप ग्रेड अप का टेस्ट सीरीज़ भी परचेस कर सकते हैं, क्योंकि ग्रेड अप का टेस्ट सीरीज़ एकदम बहुत बढ़िया होता है। ना इसमें ज़्यादा इजी क्वेश्चन होते हैं, ना बहुत ज़्यादा हार्ड क्वेश्चन होते हैं। इसमें एग्ज़ाम लेवल क्वेश्चन होते हैं। जो आपका एग्ज़ाम होगा उसी के लेवल के हिसाब से ही थोड़ा सा अप यहाँ पर लेवल करके क्वेश्चंस आपको मिलेगा। बहुत सारे और टेस्ट सीरीज़ हैं जिनको बहुत ज़्यादा हाई लेवल कर दिया जाता है, जिससे अगर कम नंबर आते हैं तो क्या होता है कि स्टूडेंट जो है वो थोड़ा सा डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो आपके लिए टेस्ट सीरीज़ वो बेस्ट होगी जो एग्ज़ाम के लेवल के हिसाब से रहे, जो आपके एग्ज़ाम में आने वाला है। तो इसलिए आप ग्रेड अप की टेस्ट सीरीज़ को भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस है आपकी अगले तीन से चार महीने का, ये पूरा स्ट्रेटेजी है कि आप इस प्रकार से अगर पढ़ाई करते हैं तो SSC CHSL 2020-21 का जो एग्ज़ाम है आपका ज़रूर क्रैक होगा। और जो लोग फॉर्म अभी तक नहीं भरे हैं तो जल्द से जल्द फॉर्म अब भर दीजिए, क्योंकि अब यहाँ 20 तारीख हो गई है। अब इन्हीं 10 दिनों के बीच में आप फॉर्म भर दीजिए, क्योंकि लास्ट तक आप ना जाइए जिससे सर्वर वगैरह का प्रॉब्लम हो। तो यही कुछ चीज़ें इस वीडियो में बतानी थी। तो अगर ये पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल का बटन जरूर प्रेस कर लीजिए, क्योंकि हम यहाँ इसी प्रकार की वीडियोस बनाते रहते हैं। और आप लोग कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि आपको S B I की बेस्ट बुक की वीडियो चाहिए या नहीं। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा कमेंट करेंगे तो एसबीआई पीओ की भी बेस्ट बुक की वीडियो मैं बहुत जल्द आप लोग के लिए आज शाम या फिर कल तक मैं बना ज़रूर इस चैनल पर डाल दूंगा। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी नेक्स्ट वैकेंसी या कोई नई न्यूज़ लेकर। तब तक के लिए थैंक यू सो मच।